Hello everyone, my name is Raman and welcome to CA Raman Luthra classes. इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के important circular notification for the month of October 23। काफी अच्छे नंबर में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस मंथ में सर्कुलर नोटिफिकेशन को रिलीज किया। बात को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इंपॉर्टेंट प्रेस रिलीज से, जो हुई सिक्स्थ ऑफ OCTOBER को। सिक्स्थ ऑफ OCTOBER को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आई और बोला, देखो हमारे डिफरेंट टाइप ऑफ बैंक जिसमें स्केड्यूल्ड कमर्शियल बैंक आता है, पेमेंट बैंक आता है, स्मॉल फाइनेंस बैंक आता है, उसमें एक टाइप ऑफ बैंक है कोऑपरेटिव बैंक। कोऑपरेटिव बैंक के रिस्पेक्ट में बोला आपको इसलिए बनाया गया ताकि आप रूरल एरिया के अंदर बैंकिंग के सर्विसेज को प्रोवाइड करें, रूरल एरिया के अंदर बैंक के क्रेडिट को बढ़ाया। तो इस रिस्पेक्ट में बोला आपकी एक बुलेट रीपेमेंट स्कीम है जिसके अंदर आप गोल्ड के अगेंस्ट लोन दे सकते हैं। ये बुलेट रीपेमेंट स्कीम का मतलब क्या है? इस स्कीम के अंदर जो लोन का रीपेमेंट होगा वो बुलेट रीपेमेंट होगा। सर बुलेट रीपेमेंट मतलब गोली के साथ? नहीं नहीं, बुलेट रीपेमेंट का मतलब है वन शॉट में रीपेमेंट होगा। आपने जो भी लोन दिया इसका रीपेमेंट जो भी टेनोर है वो एंड होगा, तो तब प्रिंसिपल और इंटरेस्ट साथ में पे कर दिया जाएगा। तो इस रिस्पेक्ट में बुलेट रीपेमेंट स्कीम के अंदर जो गोल्ड के अगेंस्ट लोन की लिमिट थी वो 2 लाख रुपीस पे सेट थी, जिसको अब इंक्रीज कर दिया गया किस पे, 4 लाख रुपीस पे। ये लिमिट को बढ़ाया गया बट साथ में एक कंडीशन लगा दी गई। कोऑपरेटिव बैंक को बोला देखो कोऑपरेटिव बैंक आप रूरल एरिया के अंदर बैंकिंग की सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहे हो, आपके जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के टारगेट्स हैं वो सबसे ज्यादा है अगर आप अदर टाइप ऑफ बैंक से अपने आप को कंपेयर करो तो। आपके अगर प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के टारगेट्स मेट है तभी हम आपको ये इंक्रीज सीलिंग प्रोवाइड करेंगे। वही मतलब 4 लाख रुपीस तक का लोन दे सकते हैं बुलेट रीपेमेंट स्कीम के अंदर गोल्ड के अगेंस्ट, जिनके पीएसएल के टारगेट्स मेट है। अब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग की बात कर रहे हैं तो इसके रिस्पेक्ट में जून के अंदर एक इनको एक्सटेंशन प्रोवाइड करा गया कोऑपरेटिव बैंक को। जी आपकी लिमिट थोड़ी सी ज्यादा थी, आपको हमने ज्यादा पीएसएल के टारगेट्स दे रखे हैं, तो थोड़ा सा ईज करा गया, इनको थोड़ा सा ज्यादा टाइम दिया गया कि आप अपने पीएसएल के टारगेट्स को मेट कर लो 2026 तक। मतलब हर एक साल की लिमिट लगाई गई और एक्सटेंशन करके बोला आप 2026 तक जो अल्टीमेट गोल है पीएसएल टारगेट्स का उसको मेट करेंगे। चलो इस पीएसएल टारगेट की अगर बात करें तो 2024 तक, मार्च 31 2024 तक इनका ओवरऑल पीएसएल का टारगेट है 60% of adjusted net bank credit और credit equivalent of off balance sheet exposure, जिसको 2026 तक इनको लेके जाना है 75% तक। वहीं बात करें वीकर सेक्शन के लिए एक सब टारगेट है वो है 11.5% का। ओवरऑल पीएसएल टारगेट में से वीकर सेक्शन को उनको मिनिमम 11.5% देना है ऑफ एएनबीसी और सीईओ बीएससी। इसको भी बढ़ा के 2026 तक लेके जाना है कितना, 12% तक। इसके साथ साथ एक और टारगेट है माइक्रो एंटरप्राइज का, जिसको अनचेंज रखा गया 7.5% के ऊपर।
अब हम वीकर सेक्शन की अगर बात करें तो वीकर सेक्शन में कौन क्वालिफाई करता है, इसको एक बार रीड कर लेते हैं। तो वीकर सेक्शन के अंदर आएंगे small and marginal farmer, artisan village cottage industry में जो काम कर रहे हैं जिनका क्रेडिट लिमिट 1 लाख रुपीस तक है, बेनिफिशियरीज अंडर गवर्नमेंट स्कीम जो स्पेसिफिक स्कीम के नाम दिए गए, national rural livelihood mission, national urban livelihood mission, self employment scheme for rehabilitation of manual scavengers, schedule caste, schedule tribe, beneficiaries of differential rate of interest scheme, self help group, distressed farmers अगर हैं जो इनडेटेड हैं नॉन इंस्टीट्यूशनल लेंडर्स मतलब जमींदार लोगों से, या फिर डिस्ट्रेस्ड पर्सन है अदर देन फार्मर की बात कर रहे हैं जिनका लोन है 1 लाख रुपीस तक नॉन इंस्टीट्यूशनल लेंडर्स से, या individual women beneficiary up to 1 lakh rupees per borrower, इनका जब तक रीपेमेंट नहीं होता लोन का तो इंडिविजुअल वुमेन बेनिफिशियरी को हमेशा वीकर सेक्शन क्वालिफाई करा जाएगा। पर्सन विद डिसेबिलिटी आ गए और माइनॉरिटी कम्युनिटी जिसको भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कहते हैं नोटिफाई कर देती है, वो वीकर सेक्शन में आ जाएंगे। तो वीकर सेक्शन के स्पेसिफिक अलग टारगेट्स हैं, सब टारगेट्स हैं ओवरऑल पीएसएल टारगेट्स के अंदर। तो ये पीएसएल के टारगेट्स आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ ये 4 लाख की जो लिमिट है वो भी इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज के ऊपर जो है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। अब हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अलग अलग मेजर्स लेकर आते हैं। अभी आप इतना क्या कहते हैं कैपिटल मेंटेन करो, आप ऐसे अपने असेट को क्लासिफाई करो, आप इतनी इतनी रिपोर्टिंग करो, ताकि मतलब जो बैंक्स हैं वो सही तरीके से फंक्शन करे, कोई भी बैंक फेल ना हो। तो इस रिस्पेक्ट में बोला एक हम फ्रेमवर्क बना रहे हैं प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क। मतलब अगर हमें लग रहा है कि आपका बैंक अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा तो हम उसको इस फ्रेमवर्क में डाल देंगे और इस फ्रेमवर्क में डालने के बाद कुछ स्पेसिफिक रेगुलेशंस आप पे अप्लाई कर जाएंगे। अब प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के बारे में हम सोचते हैं कि किन बातों को ध्यान में रखते हुए किसी बैंक को इस फ्रेमवर्क में डालना चाहिए। पहले जो ये वाली न्यूज आई है इसको हम बाद में डिस्कस करते हैं, अभी हम प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन को समझ रहे हैं। तो इस रिस्पेक्ट में बोला कि the objective of prompt corrective action framework is to enable supervisory intervention. Supervisory intervention बीच में हो गया कि लग रहा भाई कुछ गलत हो सकता है, ये वाला बैंक फेल हो सकता है, इसको बीच में ही पकड़ लिया कि आपके ऊपर हम प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन लगा रहे हैं फ्रेमवर्क, आपको अब इन इन बातों को मानना पड़ेगा। ये क्या मतलब आ, ये एक्ट करता है as a tool of effective market discipline. The prompt corrective action framework does not preclude the Reserve Bank of India from taking any other action. अगर आपको प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन में डाल दिया गया, इसका ये मतलब नहीं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपके ऊपर और कोई मतलब एक्शन नहीं ले सकती, और कोई एक्शन लेना भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पावर्स में है। ठीक है, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन की अगर बात करें तो कब डाला जाना चाहिए, किन बातों पे ध्यान रखना चाहिए, तो तीन बातों को रखा, की एरियाज को आइडेंटिफाई करा। एक, कैपिटल, आपकी कैपिटल अगर कम होती जा रही है तो उस रिस्पेक्ट में बोल सकते हैं। असेट क्वालिटी, अगर आपकी असेट क्वालिटी बेकार है तो आपको पीसीए फ्रेमवर्क में डाल सकते हैं, या लेवरेज। लेवरेज का मतलब आपकी जो कैपिटल है उसके रिस्पेक्ट में आपने कितनी बोरोइंग कर रखी है, कितना लेवर्ड है आपकी फर्म, आपका बैंक।
तो इस रिस्पेक्ट में बोला कैपिटल का मेजर क्या है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो CRAR आ गया, या कॉमन इक्विटी टीयर 1 रेशियो। अगर एसेट क्वालिटी की बात करें तो आईरैक नॉर्म्स जो आपका एसेट का क्लासिफिकेशन है, तो बोला हम इसमें चेक करेंगे आपका net non performing asset ratio. और अगर बात करें लेवरेज की तो इसमें हम टीयर 1 लेवरेज रेशियो को चेक करेंगे कि आपकी कैपिटल के अगेंस्ट आपने बाहर के फंड्स, बोरोड फंड्स कितने हैं। तो ये तीन मेजर में अगर आप डेफिशिएंट है तो आपको पीसीए के फ्रेमवर्क में डाल सकते हैं। पहले यहाँ पे इनकम के रिस्पेक्ट में भी एक बात लिखी हुई थी, बट उसको अब हटा दिया गया, इनकम के ऊपर कोई भी जजमेंट नहीं। अगर इनकम कम भी है फिर भी मतलब पीसीए फ्रेमवर्क में नहीं डाला जाएगा, ठीक है। चलो अगर एनबीएफसी की बात करें तो एनबीएफसी के लिए मोटा मोटा यही इंडिकेटर है। इनको भी बोला कि हम आपकी कैपिटल चेक करेंगे, रिस्क वेटेड एसेट रेशियो पे टीयर 1 कैपिटल रेशियो चेक करेंगे, नेट एनपीए रेशियो चेक करेंगे। वहीं अगर एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एनबीएफसी जो कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज होती है, इनके रिस्पेक्ट में बोला हम आपकी नेटवर्थ को चेक करेंगे एडजस्टेड रिस्क वेटेड एसेट से, लेवरेज रेशियो, नेट एनपीए रेशियो को। इस रिस्पेक्ट में जो अब न्यूज आई है वो न्यूज ये है कि पहले एनबीएफसी के अंदर जो गवर्नमेंट ओन एनबीएफसी थी उनको बाहर रखा गया था इस पीसीए के फ्रेमवर्क से, मतलब उनको नहीं डालना था। अब बोला कि हम गवर्नमेंट कंपनी जो गवर्नमेंट एनबीएफसी है उसको भी पीएसए के फ्रेमवर्क में लेकर आ रहे हैं। अगर ये कुछ गलत हो जाएगा इनके साथ, इस रेशियो में अगर डेफिशिएंट हो जाएंगे तो हम उनको भी पीसीए के फ्रेमवर्क में डाल देंगे। पढ़े जी, ये किस पे अप्लाई करता है, तो ऑल डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी पे पीसीए फ्रेमवर्क अप्लाई करता है। All non deposit taking NBFC जो मिडिल, अपर और टॉप लेयर में, इनको चार लेयर में डिवाइड कर रखा है, base, middle, upper and top. तो बोला मिडिल के ऊपर जो भी है उसको पीसीए के फ्रेमवर्क में डाला जा सकता है अगर वो कुछ मतलब डेफिशिएंट है किसी ना किसी रेशियो के अंदर, ठीक है। इसमें एक्सक्लूड कर रखा है NBFC not accepting, not intended to accept any public funds. बोला आप नहीं आएंगे पीसीए के फ्रेमवर्क में। और यहाँ पे गवर्नमेंट कंपनीज को भी निकाल रखा था, गवर्नमेंट एनबीएफसी को, तो बोला आप गवर्नमेंट एनबीएफसी आ सकती है। प्राइमरी डीलर्स को हटाया गया, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी को हटाया गया। Vide notification dated October 10, the framework has been extended to government NBFC except base layer वाली। बेस लेयर को तो यहाँ पे हटा ही रखा है ना, all non deposit taking NBFC जो है बेस लेयर वाली उनको पहले हटा रखा है। तो बोला अगर गवर्नमेंट की एनबीएफसी है जो मिडिल लेयर के अंदर है, अभी जो गवर्नमेंट की एनबीएफसी है उसको मतलब क्या कहते हैं उसमें भी लेके नहीं गए, अपर लेयर में भी लेके नहीं गए, अगर मिडिल लेयर के अंदर आती है तो उसके ऊपर पीसीए का फ्रेमवर्क अप्लाई कर जाएगा। चलो नेक्स्ट न्यूज की तरफ चलते हैं। Master direction Reserve Bank of India, scale based regulation. अभी जो हमने ऊपर क्या कहते हैं आपका scale based regulation, middle, upper, base layer पढ़ा ना, उसके बारे में एक क्या कहते हैं थोड़ा सा डायरेक्शंस दिए गए। स्केल बेस्ड रेगुलेशन के अंदर बोला कि हम एनबीएफसी को चार लेयर में डिवाइड कर रहे हैं। एनबीएफसी बेस लेयर जो लोएस्ट लेयर होगी, फिर एक मिडिल लेयर है, अपर लेयर है, टॉप लेयर है।
अब इनके रिस्पेक्ट में एक क्लासिफिकेशन करा गया कि कौन बेस लेयर में जाएगा, कौन मिडिल लेयर में जाएगा, कौन अपर लेयर में। तो बेस लेयर वालों में बोला कि जो भी नॉन डिपॉजिट, जो डिपॉजिट नहीं लेते और उनका असेट साइज 1000 करोड़ तक है, तो उनको बेस लेयर में रखा जाएगा, छोटी एनबीएफसी, कम रेगुलेशन। साथ ही साथ अगर NBFC peer to peer lending platform है, जैसे लेंडिंग कार्ड है, तो बोला आपका काम देखो एक्चुअल में आप लेंडिंग कर नहीं रहे, आप बस लोगों को मिला रहे हो, किनको, जिसको लोन चाहिए और जो लोन दे रहा है उनको मिलाने का प्लेटफॉर्म है, आप बेस लेयर के एनबीएफसी हो। या फिर अकाउंट एग्रीगेटर, अकाउंट एग्रीगेटर सिर्फ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने का काम करता है, लेंडिंग नहीं करता। या फिर non operative financial holding company, ये होल्डिंग कंपनी अपने अंदर बैंक्स को होल्ड करती है, अलग एनबीएफसी को होल्ड करती है, अलग फाइनेंशियल कंपनीज को होल्ड करती है, बोला आप भी बेस लेयर में हो। NBFC not availing public fund, not having any customer interface, बोला ये बेस लेयर के हैं। फिर मिडिल लेयर की अगर बात करें, कह रहा है सारी की सारी जो डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी है वो मिडिल लेयर में आएगी, irrespective of asset size. Public का पैसा आ गया तो आप मिडिल लेयर में चले गए। साथ में नॉन डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी है जिनका 1000 करोड़ से ज्यादा का असेट साइज है, वो मिडिल लेयर में आ गई। और स्पेसिफिकली कुछ लोगों को बोला आप एनबीएफसी जो है वो मिडिल लेयर में ही रहेंगी। बात करें स्टैंड अलोन प्राइमरी डीलर हमेशा middle layer, infra debt fund जो एनबीएफसी है हमेशा middle layer. Core investment company की बात करें तो ये मिडिल लेयर या अपर लेयर में जा सकती है। Housing finance company middle layer या अपर लेयर में जा सकती है। Non banking financial company, infra finance company IFC, ये भी मिडिल लेयर या अपर लेयर में जा सकती है। सर अपर लेयर में कौन जा सकता है? जी अपर लेयर में reserve bank of India identify करता है, बोलता है हाँ जी तू बड़ा हो गया, अब तू अपर लेयर में जाएगा, ठीक है ना। चलो अच्छा, मिडिल लेयर के अंदर एक और बात बोल रखी है, गवर्नमेंट ओन जो एनबीएफसी है वो बेस लेयर या मिडिल लेयर में जाएँगी। उसको बोला अभी आप अपर लेयर में जाओगे, हम आगे जाके अगर हमें लगेगा किसी को अपर लेयर में डालना तो हम बता देंगे। अभी के लिए government own NBFC middle layer तक ही रहेंगे, मिडिल या बेस लेयर में। चलो अपर लेयर एनबीएफसी की बात करें तो इसके अंदर reserve bank of India identify करते हैं किस एनबीएफसी को अपर लेयर में डालना है, ज्यादा रेगुलेशन लगानी है। इसके अंदर जो टॉप 10 एलिजिबल एनबीएफसी है जिनका एसेट साइज ज्यादा है उनको ऑटोमेटिकली अपर लेयर में डाल दिया जाता है, ठीक है। टॉप लेयर की अगर बात करें तो ये आइडियली एम्प्टी रहेगी, इसके रिस्पेक्ट में अभी किसी एनबीएफसी को डाला नहीं गया। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लगता है कि यार बहुत ज्यादा रेगुलेट करना है किसी एनबीएफसी को, तो क्या आप तो उसको आगे जाके टॉप लेयर में डाल दिया जाए। ओके चलो नेक्स्ट न्यूज आती है आपकी reserve bank of India financial statement का प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर। इस रिस्पेक्ट में एक पॉइंट के ऊपर बोला गया कि जो अनक्लेम्ड लाइबिलिटीज है बैंक की, जिसको depositor education and awareness fund में डाला गया, बैंक के पास पैसा पड़ा है, कोई पैसा मांगने ही नहीं आ रहा, जिसका पैसा वो भूल गया जी पैसा मांगने नहीं आ रहा, तो उस पैसे को डिपॉजिटर एजुकेशन अवेयरनेस फंड में डालना पड़ता है। कब? 10 साल के बाद। 10 साल तक अगर कोई पैसा मांगने नहीं आ रहा तो 10 साल के बाद उसको डिपॉजिटर एजुकेशन अवेयरनेस फंड के अंदर पैसा डाल दो।
और उसको अब कहां पे दिखाना है, एक अनक्लेम्ड कंटिंजेंट लायबिलिटी की फॉर्म में दिखाना होता है कि ये पैसा वापस देना पड़ सकता है। ये फंड हमारे गवर्नमेंट के पास है, तो गवर्नमेंट से पैसा वापस मांग के अगर डिपॉजिटर आ गया तो वापस करना पड़ेगा। तो इस रिस्पेक्ट में क्या बोला कि इस पैसे को शो करना बैंक को स्केड्यूल 12 कंटिंजेंट लायबिलिटी के अंदर। पहले ये बैंक्स के रिस्पेक्ट में था, स्केड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के रिस्पेक्ट में था, जिसको अब क्या कहते हैं कंसिस्टेंसी के लिए बोला कि जो कोऑपरेटिव बैंक है वो भी इसको कंटिंजेंट लायबिलिटी दिखाएंगे अदर्स के हेड के अंदर। तो मोटा मोटा बात है, इनको कंटिंजेंट लायबिलिटी में दिखाना है, ठीक है। इसमें जो याद करने वाली बात क्या है कि depositor education and awareness fund scheme के अंदर जो भी आपका, आपका अकाउंट अगर ऑपरेट नहीं हुआ 10 साल या उससे ज्यादा के लिए, या फिर आपने पैसे को क्लेम नहीं किया 10 साल से ज्यादा के लिए, तो उसको डिपॉजिटर एजुकेशन अवेयरनेस फंड में डाल दिया जाएगा। इस पैसे को वापस भी मांगा जा सकता है, ठीक है। स्ट्रेंथनिंग, आपकी नेक्स्ट न्यूज आती है OCTOBER 26 की, strengthening of customer service rendered by credit information company and credit institution. आप क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी की बात करें तो सिबिल हो गया, ये सारी की सारी क्रेडिट इंफॉर्मेशन इनको मिलती है किससे, बैंक से, और आपकी एक रिपोर्ट प्रोवाइड करते हैं अलग अलग बैंक्स को। आपको भी देखते हैं तो आप जाके अपनी क्रेडिट स्कोर को चेक कर सकते हैं ना। तो इस रिस्पेक्ट में बोला हम क्या कहते हैं, कुछ ना कुछ इसमें रिस्ट्रिक्शंस लेकर आ रहे हैं। देखो अगर किसी एक इंसान की क्रेडिट इंफॉर्मेशन को शेयर करा जा रहा है तो उसके ऊपर भी वो इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए ना उसको। तो उस रिस्पेक्ट में क्या बोला कि हम ये वाली जो क्या कहते हैं डायरेक्शन है, पहली बात तो सबके ऊपर लगा रहे हैं एक्सक्लूडिंग पेमेंट बैंक। कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि किसके ऊपर ये रेगुलेशन नहीं बनती, तो याद कर लेंगे पेमेंट्स बैंक के ऊपर ये, बाकी सबके ऊपर ये डायरेक्शन को लगा दिया गया। इस रिस्पेक्ट में क्या बोला कि जब भी आप कोई क्रेडिट इंफॉर्मेशन की रिपोर्ट के बारे में इंफॉर्मेशन पास ऑन करेंगे तो आपको बताना जरूरी है लोगों को। पढ़ते हैं क्या लिखा है इसके अंदर, एसएमएस के थ्रू आपको इंटीमेट करना है। Credit information company shall send alerts through SMS email to customer when their credit information report is accessed by specified users. जो भी इनकी रिपोर्ट को एक्सेस करे, कोई बैंक अगर एक्सेस कर रहा है तो आपको मैसेज आना चाहिए, भाई आपके पास मैसेज आएगा कि हाँ जी मेरी रिपोर्ट इन्होंने चेक करी है। जो क्रेडिट जो प्रोवाइड करने वाली क्या कहते हैं कंपनीज है, तो उनको बोला आपको भी एसएमएस भेजना है। अगर आपको इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहे हो ना सीआईसी को, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को, अगर कोई बैंक जो क्रेडिट देने वाला इंस्टीट्यूशन है वो क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी सिबिल को कोई इंफॉर्मेशन भेज रहा है कि हाँ जी ये बंदा है, इसने डिफॉल्ट कर दिया, इसका नाम खराब कर दो, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी के पास ये इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो बोला अगर आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो ना, एक एसएमएस भेज दो। जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है shall send alert through SMS email to customer while submitting information to credit information company regarding default. देखो जी डिफॉल्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे ना, अगर उसकी क्रेडिट इंफॉर्मेशन को खराब करा जा रहा है, उसकी रिपोर्ट को खराब करा जा रहा है, तभी एसएमएस देना जरूरी है। अगर सही रिपोर्टिंग करे तब क्या दिक्कत है। तो बोला अगर डिफॉल्ट डे पास ड्यू की रिपोर्टिंग हो रही है, अगर आपने आईरैक नॉर्म्स पढ़े हैं तो उसमें हम पढ़ते हैं S M A special mention account की रिपोर्टिंग होती है, जिसमें अगर जीरो से लेकर थर्टी डेज तक ड्यू हो गया, पैसा नहीं दिया तो एस एम ए जीरो क्लासीफाई हो जाता है। वही अगर नाइन्टी डेज से ज्यादा का ड्यू हो जाता है तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट को क्लासीफाई कर दिया जाता है। तो इस रिस्पेक्ट में बोला अगर कोई इन्फॉर्मेशन जा रही है क्रेडिट इन्फॉर्मेशन कंपनी की तरफ बैंक से, तो आपको एसएमएस भेजना जरूरी है अगर कोई डिफॉल्ट या डे पास ड्यूज को आप रिपोर्ट कर रहे हो, ठीक है ना। वो फोन करेगा, हाँ जी मेरे को एसएमएस आया, मेरा तो क्यों कोई ड्यू है ही नहीं, मैं तो सारा पैसा दे रखा है, दिखाओ मेरे को स्टेटमेंट। तो वैसी वाली बात सारी की सारी रिजॉल्व हो जाएंगे अगर कोई दिक्कत वाली बात होगी तो, ठीक है। इसमें और क्या बोला गया, ingestion of credit information data by credit information company. जो भी क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है वो जो इन्फॉर्मेशन देंगे सीआईसी को, तो उनको सात दिन के अंदर वो डेटा को कंज्यूम करके अपने डेटाबेस में डालना है, ठीक है। Easy access to full free credit report, जो फुल फ्री रिपोर्ट है बोला गया क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को कि जिसकी रिपोर्ट है उसको एक बार तो आप रिपोर्ट एक्सेस करने दोगे, जो पूरी रिपोर्ट है, फुल रिपोर्ट है, उसके बाद पैसे ले सकते हो। Credit information company shall provide easy access to free full credit report including credit score once in a year, ठीक है ना। उसके बाद पैसे लेने का आपको अगर लेना है तो आप ले सकते हो, पर एक रिपोर्ट प्रोवाइड करना जरूरी है। ओके जी, नेक्स्ट न्यूज आती है, framework for compensation to customer for delayed updation rectification of credit information. Ji credit information आ गई जी, मैं कह रहा हूँ ये इन्फॉर्मेशन गलत है, मेरी रिपोर्ट खराब कर रहे हैं, इसके रिस्पेक्ट में मैं मतलब केस कर दूंगा। तो बोला अभी केस वेस मत करो, आपके रिस्पेक्ट में एक हमने क्या कहते हैं फ्रेमवर्क लेकर आए कि इनको ठीक करनी पड़ेगी ये वाली इंफॉर्मेशन को, अगर नहीं करेंगे तो इनसे हम आपको पैसे दिलवा देंगे। तो क्या बोला, अगर मैं बोल रहा हूँ कि हाँ जी ये रिपोर्ट को ठीक करो, अगर उन्होंने तीस दिन के अंदर रिपोर्ट को ठीक नहीं करा तो ये आपको सौ रुपए पर डे का कॉम्पनसेशन देंगे, ठीक है। पढ़े क्या लिखा, complainant shall be entitled to a compensation of hundred rupees per calendar day in case complaint is not resolved within a period of thirty days from the date of initial filing of complaint by the complainant with the CI credit institution या फिर क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी। अब इस रिस्पेक्ट में डिवीजन कर दिया गया कि कहां पर गलती क्रेडिट इंस्टीट्यूशन की है और कहां पर गलती क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी की है। तो क्रेडिट जो इंस्टीट्यूशन है उसको बोला कि आप लायबल हो गए क्या कहते हैं कॉम्पनसेशन देने के लिए अगर आपने 21 डेज के अंदर जो अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन है वो नहीं दी किसको, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को। आपका काम है इंफॉर्मेशन देना, क्योंकि आप ही ने लोन दे रखा है। क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी को आप क्या कहते हैं इंफॉर्मेशन दो और वो ठीक कर देगी नौ दिन के अंदर अंदर। तीस दिन का टोटल टाइम है, 21 डेज आपको दिए गए। The credit institution shall pay compensation to the complainant if the credit institution has failed to send the updated credit information to CIC by making appropriate correction or addition or otherwise within 21 calendar days of being informed by the complainant or CIC. तो इनको 21 डेज का टाइम मिला गया।
फिर सीआईसी को बोला the CIC shall be liable to pay compensation to the complainant if the CIC has failed to resolve the complaint within 30 days, 30 calendar days. अगर आपने 30 डेज के अंदर क्या कहते हैं कंप्लेंट को रिजॉल्व नहीं करा तब आप लायबल हो। 21 डेज उसको चले गए तो 9 डेज का इसको टाइम मिला अपना क्या कहते हैं डेटा को अपडेट करने के लिए। 9 डेज के अंदर इसको सारे काम करने हैं, इसको इन्फॉर्मेशन भी पास ऑन करनी है सीआई को कि हाँ जी जो क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है इन्फॉर्मेशन दे दो अपडेट, और उसको एक्चुअल में अपडेट भी करना है, ठीक है। अगर मतलब ये डिले ज्यादा हो जाएगा और अलग-अलग टाइप के क्रेडिट इंस्टीट्यूशन है, मतलब अलग-अलग बैंक इन्वॉल्व है, तो उस केस के अंदर जो भी कॉम्पनसेशन है वो प्रोपोर्शनली डिवाइड कर लिया जाएगा, ठीक है ना। ये एक लाइन लिखी है, compensation to be provided by CIC CI to the complainant. अगर 30 दिन से ज्यादा का डिले हो रहा है shall be apportioned among the CI and CIC proportionately. अब मेरी बात सुनो, 21 डे से ज्यादा डिले है तो वो सीआई पे करेगा, अगर ओवरऑल 30 डेज से ज्यादा डिले है तो उसके अंदर सीआईसी पे करेगा, ठीक है ना। अब 9 डेज का टाइम इसको दे रखा है, अगर 9 डेज अगर आप इसको 30 से 21 को हटा दे तो 9 डेज से ज्यादा का डिले अगर सीआईसी की वजह से हुआ तब वो सीआईसी होली लायबल है। अगर दोनों की वजह से डिले हो रहा है, 30 डेज से ज्यादा का डिले हो गया तो उसके अंदर प्रोपोर्शनेटली क्या कहते हैं इनके पैसे को बांट लिया जाएगा। चलो ओके जी, ओके जी। नेक्स्ट आता है नॉन कॉलेबल डिपॉजिट्स के रिस्पेक्ट में master direction on interest rate deposits. ये नॉन कॉलेबल डिपॉजिट्स का होता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बोला कि देखो हमने अलाउ कर रखा है बैंक्स को अ, पैसे लेने के लिए जिसके अंदर पैसे की रीपेमेंट करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है ड्यू डेट से पहले। हमने डिपॉजिट्स मंगवाए जिसको आप कॉल नहीं कर सकते, मतलब आइए नॉन कॉलेबल है, आपने पैसा दे दिया भूल जाओ, जब इसकी ड्यू डेट होगी ना रीपेमेंट करने के लिए तभी दिया जाएगा। तो इस रिस्पेक्ट में पहले जो लिमिट थी वो थी 15 लाख रुपीस, मतलब 15 लाख रुपीस से नीचे का अमाउंट कभी भी नॉन कॉलेबल नहीं हो सकता। मतलब अगर 15 लाख से नीचे का डिपॉजिट है तो वो हमेशा कॉलेबल रहेगा, कभी भी आकर आपसे पैसा मांग सकते हैं, आपको देना पड़ेगा थोड़े मोड़े पैसे काट के। इसकी लिमिट को बढ़ा के आप कर दिया गया 1 करोड़ रुपीस, मतलब अगर 1 करोड़ रुपीस से नीचे का पैसा है तो वो हमेशा नॉन कॉलेबल नहीं होगा, मतलब उस केस के अंदर पैसा वापस करना पड़ेगा। 1 करोड़ से ऊपर का अगर क्या कहते हैं आपने टर्म डिपॉजिट ले रखा है तो उसी को नॉन कॉलेबल आप बना सकते हो, ऑब्वियसली बता के, ठीक है ना। इसके अंदर जो डिफरेंशियल रेट दिया जाएगा ना कि भाई नॉन कॉलेबल है, कोई भी पैसा वापस नहीं मिलेगा एक टर्म से पहले, 5 साल से पहले। अगर आपको नॉन कॉलेबल में जमा कराना है पैसा तो आपको हम रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा देंगे, ठीक है जी। अगली न्यूज आती है 26 OCTOBER की, जिसमें बोला गया हम रिव्यू कर रहे हैं फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर को अंडर अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क। हमने ऊपर पढ़ा था ना एक अकाउंट एग्रीगेटर एनबीएफसी, उसका काम क्या है? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करके बैंक्स को प्रोवाइड करना, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को प्रोवाइड करना। तो इस रिस्पेक्ट में बोला जी अलग अलग फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर है जिसमें बड़े सारे लोग आते हैं। आपके क्या कहते हैं जो मोबाइल नेटवर्क है ना वो भी एक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर है, जिसके अंदर कुछ टाइम पहले goods and service tax network को भी एक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर बनाया गया था।
इसमें बात बोली हमारे PFRDA pension fund regulatory development authority ने बोला देखो आपने फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर बना रखा है पेंशन फंड्स को, अब पेंशन फंड्स को आप फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर ना बनाइए, आप बनाइए सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसीज को, सीआरए को। सीआरए के पास सारा इंफॉर्मेशन है, आप ऐसा करो रिप्लेस कर दो पेंशन फंड को सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी से। सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी का अगर मैं नाम बताऊं तो ये है प्रोटीन ई गवर्नेंस करके है, कावेरी फिनटेक है, के फिनटेक है। तो ये सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसीज है जिनके ऊपर सारा डेटा आता है, यहीं पर जाके आप अकाउंट खोलते हो अपना पेंशन के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना। तो बोला सीधा इसी से इंफॉर्मेशन मांगो ना, आप क्या कहते हैं पेंशन फंड से मत मांगो, ये सीआरए के पास सारी इंफॉर्मेशन है, ये देगा आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन। ओके जी, चलो जी नेक्स्ट न्यूज आती है आपकी regulation of payment aggregator cross border. Payment अगर एग्रीगेटर की बात करें तो जो आपकी पेमेंट कराने में हेल्प करते हैं, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, तो इसके रिस्पेक्ट में क्रॉस बॉर्डर जो पेमेंट करा रहे हैं उसके लिए स्पेसिफिक आपकी क्या कहते हैं डायरेक्शन आई। तो बोला कि हम आपको क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, अगर आप क्रॉस बॉर्डर की पेमेंट कराने हैं ना पेमेंट एग्रीगेटर, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा हमसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। तो बोला कि अगर आप एडी कैटेगरी वन के बैंक हैं, जो एडी कैटेगरी वन होता है उसको परमिशन होती है कि आप फॉरेन करेंसी को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो बोला आपको रजिस्ट्रेशन लेना, आप तो पहले ही से क्या कहते हैं डीलिंग कर रहे हो फॉरेन एक्सचेंज के अंदर, जो आपके अलावा है उनको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। तो इस रिस्पेक्ट में बोला non bank which provide payment aggregator cross border services as on the date of this circular shall apply to the Reserve Bank of India for authorization by 30th April 24. इनको बोला हम आपको तीन कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, आप तीन कैटेगरी में रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। या तो आप एक्सपोर्ट ओनली पेमेंट एग्रीगेटर है क्रॉस बॉर्डर, आप सिर्फ एक्सपोर्ट के रिस्पेक्ट में पेमेंट रिसीव करते हैं। इंपोर्ट के रिस्पेक्ट में आप पेमेंट एग्रीगेटर है, मतलब आप सिर्फ पेमेंट करते हैं आ, क्या कहते हैं फॉरेन करेंसी की, या फिर आप दोनों रिस्पेक्ट में हो सकते हैं, import export payment aggregator cross border payment, ठीक है ना। तो इस रिस्पेक्ट में जो याद करने वाली बात है जी, एडी कैटेगरी वन तो हमारा बैंक ही हो गया, वो तो पहले से सारे फंक्शन कर रहा है। तो बोला अगर कोई ऐसा एग्रीगेटर है, पेमेंट एग्रीगेटर क्रॉस बॉर्डर वाला है, export only, import only, export import, तो बोला इसके रिस्पेक्ट में नेटवर्थ क्राइटेरिया डाल दिया गया कि आपकी मिनिमम नेटवर्थ होनी चाहिए 15 करोड़ रुपीस जब आप एप्लीकेशन दे रहे हो, इंपॉर्टेंट, और इसको बढ़ा के आपको लेके जाना है 25 करोड़ रुपीस तक 2026, मार्च 31 2026 तक, ठीक है ना। चलो तो आपके अक्टूबर मंथ के RBI के सर्कुलर नोटिफिकेशन यहाँ पे समाप्त होते हैं। इसके रिस्पेक्ट में एमसीक्यूज आप मेरी एप्लीकेशन पे जाके अटेम्प्ट कर सकते हैं। इस सेशन को यहीं पर रोकते हैं। Okay, tata, bye bye.